Good morning all of student. और जो है आप लोग ठीक होंगे। आज जो है आपको लाइट यूनिट में जो है आपको रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन लाइट के बारे में बताने जा रहे हैं, अपवर्तन के बारे में बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन है क्या एक्चुअली में? क्या है कि when a light travels from one transparent medium to another medium, then in the second medium its velocity and direction changes. This is called the refraction. This is called the refraction. इसे हम कह सकते हैं कि जब कोई, जब प्रकाश जो है पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में जाता है, दूसरे पारदर्शी माध्यम में प्रवेश करता है, तो दूसरे माध्यम में जाने में इसकी वेग और त-, वेग तथा दिशा बदलती है, तो इस घटना को हम अपवर्तन कहते हैं। अब जैसे यहाँ पर हमने जो है अपवर्तन के बारे में जैसे हमने एक फिगर ड्रा किया है, इस फिगर में क्या है, जैसे कि ये हमने एक इंटरफेस ले लिया, ये हमने एक नॉर्मल ले लिया, ठीक। ये जो है हमने यहाँ पर इंसिडेंट वेव, इंसिडेंट रे, तो यहाँ से ये डेविएट हो गई। ये जो है आपका मीडियम कैसा है, डेंस मीडियम है, और ये आपका रेयर मीडियम है। तो यहाँ पर क्या है कि रेयर टू डेंसर में क्या होगा, जो, अ, डेंसर मीडियम में होगी टूवर्ड्स द नॉर्मल, तो यहाँ से जो है क्या हो जाएगा, टूवर्ड्स द मतलब झुक जाएगी किधर, नॉर्मल की तरफ, अगर डेंस मीडियम है तो। अगर यहीं पर अगर डेंसर टू रेयर आएगी तो डेंसर टू रेयर में क्या होगा कि वो नॉर्मल से दूर हटेगी। अब यहाँ क्या है कि नॉर्मल टू नॉर्मल जो है टूवर्ड्स द, अ, जो रिफ्रैक्टेड, अ, रिफ्रैक्टेड रे जो है, न, अ, रिफ्रैक्टेड जो है टूवर्ड्स द नॉर्मल। अब यहाँ से जैसे हमने इंसिडेंट रे ली, उसको हमने आगे बढ़ा दिया, तो ये जो हमारा डेविएशन होता है, ये डेविएशन होता है डेल्टा, डेल्टा। अगर इसको हम पूरा मिलाएं तो ये हमारा क्या होगा कि आर प्लस डेल्टा, जो आर प्लस डेल्टा होगा ये हमारा किसके इक्वल होगा, आई के इक्वल होगा। तो I is equal to R plus delta, तो डेल्टा इज इक्वल टू क्या होगा, आई माइनस आर। अब बात करते हैं लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन की। तो law of refraction of light, there are two laws of refraction of light. देखिए यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो दो पॉइंट है यहाँ पर, ये फर्स्ट पॉइंट ये कहता है कि incident ray the refracted ray And the normal to the interface at the incident point all lies in the same plane for in the same plane. मतलब ये है कि जो आपका कि जो अपवर्त आपतित किरण है, आपतन बिंदु है, पर अभिलंब के अपवर्तित किरण के एक ही तल में है। अब यहाँ पर सेकेंड पॉइंट क्या कहता है कि फॉर एनी टू मीडिया, मतलब दो मीडिया, दो माध्यम है, for light a given colour, मतलब एक यहाँ पर क्या एक निश्चित तरंग दैर्ध्य के लिए क्या है कि आपतन कोण की ज्या और एक निश्चित तरंग दैर्ध्य के लिए अपवर्तन कोण की ज्या की निष्पत्ति जो है नियत रहती है, उसे हम निष्पत्ति नियत रहती है, यानी इसको कह सकते हैं हम लोग sine I upon sine R is equal to one N two is equal to N two upon N is equal to constant. This law is called the Snell's law. इसी को हम क्या बोलते हैं, स्नेल्स लॉ, मतलब इन दिस मतलब वन एन टू, तो वन एन टू कैसे लिखेंगे, is equal to N two upon N one. तो is called the refractive index of the second medium with respect to first medium, जैसे लिखा कि N two upon N one, तो यहाँ पर ये एन वन मतलब है डिनोमिनेटर में है, तो यहाँ पर हम इसी के रिस्पेक्ट की बात करेंगे, और जो ऊपर है न्यूमरेटर में वो हम का गए, मतलब उसको फाइंड करना उस किसके सापेक्ष, एन वन के सापेक्ष। Is called the refractive index of the second medium with respect to first medium. One में क्या होया, एयर, एयर को हम किससे ए ले लिया, टू मतलब ग्लास यानी जी ले लिया, तो N G is equal to क्या हो गया, N G upon N A. तो इसको भी ऐसे बोल सकते हैं कि refractive index of the glass with respect to air. अब बात आती है absolute refractive index. Refractive index of a medium relative to vacuum non a non an absolute refractive index N of the medium. जैसे हमने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को इससे रिप्रेजेंट करते हैं, एन से करते हैं, कुछ लोग म्यू से करते हैं, तो हमने यहाँ पर क्या लिया, एन लिया। तो यहाँ पर एक फार्मूला और आपका जो है एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में आता है कि velocity of light in vacuum, velocity of light in medium is equal to C upon V. तो N is equal to C upon V, where C is, where C is equal to three into ten power eight metre per second. यहाँ पर ये जो स्टार पॉइंट लगा इसको थोड़ा समझना है कि if the light ray enter from a rare medium into denser medium then, यहाँ पर कह रहा है कि rare medium into denser medium, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इसका ज़्यादा है डेंसर का, तो N two greater than N one. Snell's law देखिए आप, sine I upon sine R is equal to N two upon N one greater than one, तो यहाँ से क्या हो गया, sine I greater than sine R, तो यहाँ से आर लेस देन आई, तो कह सकते हैं कि the refracted ray bends toward the normal, star फिर बना हुआ है। If the light ray enters from denser medium into rare medium then N two less than N one.
तो sine I upon sine R, आप कह रहे हैं देखिए आप बात ध्यान रखिए डेंसर मीडियम मतलब डेंसर मतलब डेंसर में एन वन हो गया और रेयर में एन टू हो गया, तो डेंसर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होगा तो N two less than N one हो गया। तो sine I upon sine R is equal to N two upon N one less than one, तो sine I less than sine R, तो यहाँ पर क्या हो गया कि आर ग्रेटर देन आई, तो refracted ray bends away from the normal. Snell's law may be widely be written as, इस स्नेल लॉ के साथ साथ ये आपको जो फार्मूला हमने लिखा हुआ है इसे बहुत ध्यान रखना है। जैसे sine I upon sine R is equal to N two upon N one is equal to C upon B two upon C upon, C upon B one is, is equal to B one upon B two is equal to nu lambda one upon nu lambda two, तो न्यू यहाँ पर फ्रिक्वेंसी है is equal to lambda one upon lambda two. ये आप न्यूमेरिकल अप्रोच के लिए आप ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं मीडियम एब्सोल्यूट, जैसे वैक्यूम है, एयर है, ग्लास है, वाटर है, डायमंड है। तो जैसे हमने वैक्यूम एयर की बात की तो यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपका वन होता है, ग्लास का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है वन पॉइंट फाइव या थ्री पॉइंट एट, वाटर का वन पॉइंट थ्री थ्री और फोर या फोर बाई थ्री, डायमंड कितना होता है टू पॉइंट फोर टू। तो ये यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको याद रखने हैं। अब बात करते हैं हम लोग Reversibility of light, जिसे हम लोग कहते हैं उत्क्रमणीयता का, उत्क्रमणीय प्रकाश की उत्क्रमणीयता, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे हम कह सकते हैं कि when a light ray after suffering any number reflection and refraction has its initial, uh, its final path reverse it that travels back along the its in, entire initial path. This is called the principle of reversibility of light. Principle of reversibility of light. जैसे यहाँ पर क्या है कि कोई प्रकाश की लाइट है वो सफ़र कर रही है, यानी रिफ्लेक्शन हुए, फिर उसका रिफ्लेक्शन हुआ, जो रिफ्लेक्शन फाइनल पाथ है फिर वो रिवर्स होगा, जो रिफ्लेक्शन हुआ है फाइनल पाथ का फिर वो क्या हो गया रिवर्स होगा। तो वही जो फाइनल पाथ में जो रिफ्लेक्शन हुआ था वो अब इंसिडेंट का कार्य करेगा, फिर वो जो इंसिडेंट था वो आपका रिफ्लेक्शन का कार्य करेगा। तो यहाँ पर क्या, क्या कहता है उसी चीज़ का रिवर्स हो रहा है, जो पहले हुआ उसका फिर वही उल्टा हो रहा है। तो यहाँ पर क्या है कि बाय द स्नेल्स लॉ, देखिए हमने नॉर्मल, इसके बाद हमने क्या किया है यहाँ पर नॉर्मल ड्रा किया है, नॉर्मल ड्रा किया यहाँ से, ये जैसे नॉर्मल ड्रा किया, ये आपका इंटरफेस यहाँ पर इंसिडेंट लाइट इस टूवर्ड्स हो गई, ठीक है। इसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पर एक क्या लगा दिया है मिरर, एक क्या लगा दिया है यहाँ से मिरर। तो मिरर लगाने से क्या होगा, यहाँ पर क्या जो रे इस तरह से इंसिडेंट होके आएगी, फिर यही जो यहाँ पर फाइनल रिवर्स हुआ, ए, फाइनल रिफ्रैक्शन हुआ, तो ये फिर रिवर्स होके फिर ये जाएगी। तो यहाँ पर हमने क्या लगाया, स्नेल का लिए नियम लगाया, ये हमारा वन मीडियम हो गया, टू मीडियम हो गया। तो यहाँ पर one N two is equal to sine I upon sine R is equal to equation first दे दिया। अगेन क्या है, अगेन फिर हमने क्या लगाया, स्नेल लॉ लगाया है। तो अगेन स्नेल लॉ लगाने पर क्या हुआ है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो क्या हो गया कि one, one medium relative to second medium. तो गिवन क्या हो गया, two N one is equal to sine R upon sine R. अब यहाँ पर हम लोग बढ़ते हैं कि multiplying the equation first and equation second. तो बी हैव, तो one N two is equal to two N one is equal to sine I upon sine R is equal to sine R upon sine I. तो यहाँ से साइन आर साइन आर कैसे कैंसिल हो गया, साइन आई से साइन आई कैंसिल हो गया। तो यहाँ one N two is equal to two N one is equal to one. तो अब यहाँ से हमारा क्या हो गया कि one N two is equal to one two N one. तो यहाँ पर हमने क्या लिया है कि जैसे कि हमने वन को हमने एयर कंसीडर किया है, टू को हमने ग्लास कंसीडर किया है। तो यहाँ से एक फार्मूला हम इसी वन एन टू को किस तरह से लिखेंगे, A N G is equal to one upon G N A. तो ए एन जी कितना है, three by two, G N A हमारा टू बाई थ्री जो है, A N W four by three, तो डब्ल्यू एन ए क्या हो जाएगा, थ्री बाई फोर हो जाएगा। अब बात यहाँ से हम करते हैं कि refraction through the parallel multiple media to prove that one N two into two three two N three into three N one is equal to one. अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि जैसे यहाँ पर हमने ये मीडिया लिया है कि जैसे एयर हो गया, इसके बाद वाटर हुआ, इसके बाद आपका ग्लास हुआ। तो यहाँ पर हमने पहले इस सरफेस की बात करते हैं, तो यहाँ पर इंसिडेंट आई हुआ और रिफ्रैक्शन आपका आर वन हुआ। अब हम इस सरफेस वाटर की इस, इस सरफेस की बात करते हैं, तो यहाँ पर भी ये आपका जो इंसिडेंट फिर रिफ्रैक्शन, तो यहाँ पर ये हमने आर वन लिया तो इसको आर वन ले लिया, तो यहाँ पर ये हमारा are to हो गया। फिर इसके बाद यहाँ पर से भी एक हमारा क्या हुआ, नॉर्मल डाल गया, तो यहाँ से फिर ये हमारी जो रेज हुआ बाहर आ गई, तो यहाँ से R two upon I dash, या हम इसको आई ले लें, क्योंकि यहाँ पर जो इंसिडेंट होगी वो यहाँ पर इमरजेंट दोनों इक्वल होंगे एंगल, इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर वो कैसे होंगे, इक्वल एंगल होंगे। अब लोग हम बात करते हैं कि यहाँ पर जैसे बात आ रही है कि further ray going from one medium to one medium to medium two, तो one N two is equal to sine I upon sine R one for the, for the ray going from medium two to two to medium three, तो two N three is equal to क्या हो गया, sine R one upon sine R two.
अब हम लोग फिर आगे बढ़ते हैं कि for the ray going from medium 3 to medium 1, three N one is equal to sine R two upon sine I, multiplying the above three equation, 1 N two is equal to two N three into three N one is equal to 1, two N three is equal to one upon one N two into three N one is equal to three N one is equal to one three. तो two N three upon one upon one N two into one upon one three, तो two N three is equal to one N three upon one N two. तो refractive index glass to water W A N G is equal to A N G upon A N W. तो ए के वन क्या हो गया, ए टू क्या हो गया, डब्लू थ्री क्या हो गया, जी। तो अब यहाँ पर हम बात करते हैं तो एक फार्मूला आपका आ गया यहाँ से कि W N G equal to N G upon N W. अब बात हम करते हैं रियल एंड apparent depth, इस पर आपको न्यूमेरिकल लगाना पड़ता है, न्यूमेरिकल आता है, इस पर ध्यान रखिएगा, चाहे कंपटीशन हो चाहे ये एग्जाम होते हैं, इसमें न्यूमेरिकल आते हैं आपकी इस टॉपिक पर, रियल एंड apparent depth. यहाँ पर न्यूमेरिकल की अप्रोच से समझ लीजिए। It is on account of refraction light that approach depth of object placed in denser medium is less than real depth. अब जैसे ये आपने देखा, जहाँ तक आपने ये पानी भर दिया इस, इस बीकर में, तो ये आपका ये real depth होगी इतनी बीकर। अब यहाँ से क्या होगा, ये आपकी आई हो गई, तो आई यहाँ से क्या होगा, ये इस तरह से हमने, अब यहाँ से ये पॉइंट इस तरह गया, इस तरह से फिर यहाँ पर रिफ्लेक्ट हुआ। अब ये रे यहाँ से हमने क्या बैकवर्ड कर दी, तो यहाँ पर ये जो आपकी apparent depth है, ये कितने, ये जो है आपकी apparent depth है। अब यहाँ से ये आपका एंगल आई हुआ और तो ये एंगल आर हो गया, जब ये एंगल आर है तो यहाँ पर ये भी करस्पॉन्ड एंगल एंगल आर हो गया। अब हम लोग बात करते हैं आगे स्नेल लॉ से। अब यहाँ पर क्या करते हैं, फ्रेम स्नेल लॉ, तो डब्ल्यू एन ए क्या कहते हैं, डब्ल्यू ए एन मतलब डेंसर टू रेयर, तो A B upon B O. अब यहाँ पर देखिए ए बी, तो ए बी ये हुआ अपान बी ओ, तो बी ओ ये हुआ अपान ए बी अपान क्या हो गया आपका बी आई, तो यहाँ से A B A B cancel हो गया, तो B I upon B O. As the size of pupil is the small, the ray of B C will be enter the eye only is B is close to A, then B I is equal to A I, B O is equal to A O. A N W is equal to W N A is equal to A O upon A I. Refractive index N, real depth upon apparent depth, apparent depth is equal to real depth refractive index N normal shift. Normal shift क्या है कि the height through which the an object appears to be raised in a denser medium is called the normal shift. Normal shift क्या है कि real depth minus apparent depth. या ध्यान रखें जो हमारी normal shift है वो क्या है, real depth minus apparent depth. तो D is equal to A O minus A I, A O minus A I, तो D is equal to A O minus A O upon N. तो D is equal to A O common लिया तो यहाँ से ब्रैकेट वन अपान एन हो गया। जो ए ओ है वो हमारी क्या है, वो थिकनेस है। तो D is equal to, D is equal to T bracket one minus one minus one upon N bracket close. ये हमारी normal shift का फार्मूला हो गया। या तो हम यहाँ पर D is equal to T bracket one minus one upon N लगाएंगे, या क्या लिखेंगे, real depth minus apparent depth. अगर आपको इस तरह से रियल और डेप्थ की वैल्यू पता है तो आपको ये फार्मूला यूज करना पड़ेगा, नहीं तो आपको फिर formula D is equal to T bracket one minus one upon N. तो आप लोगों से बेटा ये कहना है कि चैनल आप प्यार देते रहें और चैनल सब्सक्राइब करें, Physicskagyanvarunsir, ठीक बेटा, इस चैनल को सब्सक्राइब करते रहें और, और आपका जो है इंटरमीडिएट का सिलेबस धीरे-धीरे अग्रसर, अग्रसर होते हुए हम इस सिलेबस को पूरा करेंगे। चाहे यूपी बोर्ड के स्टूडेंट हों, सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट हों, सभी को यहाँ से फ़ायदा मिलने वाला है।